असलाम अलेकुम वेलकम बैक टो माई चानल कैसे हैं आप सब लोग उमीद करती हूं सब टिक ठाक होंगे खेलियस जोंगे आज मैं आप लोगों से बहुत ही कॉमन टॉपिक के बारे में डिस्कूस करूंगी हिस्ट्रेक्टोमी अच्छली होता क्या है और इसको करवाने के क्य हारी में यहां आले कि अपने आप लोगों से इन ंत वारे मिं में डिस्कूस करूंगी हुं अुछली इस्त्रक्टोमी एक मेजर सरजरी हिसमें लोम को रिमॉव कर देना हुड़ logging आ क्यों धाजए है इसे में सेब सीच्विशन के पर पर डिपैंड करता है यूटरैस के साथ साथ सर्विक्स और उसके जो ट्यूप वगारा हो डियें हम को भी अधिया जात aumentar tomar見て डिपेंड करेंगी सारे चीज़ें यह सरजरी करवाने की बहुत सारे रीजन्स हैं सबसे पहले ही यूटरीन फिप्राइट यानि के नॉन कैंसर घ्रोज हो जाती है यूटरीन प्रोडप्स यह इसमें क्या होता है जो यूटरीस होता है वह अपने नॉमल पोजिशन से सब्सक्राइब करते हैं और इंधर मेंडरी उसे अंदर मेंडरी लाइनिग वह स्वाइब फिर्विक्स स्थय पहार इधर पोजिशन पर बना शुरू हो जाती है तो इसमी से भी उतिर्जरी तर्जरी होती है एक सुपर सर्विकल तूसरा हे टोटल और तीसरा हे रेडिकल सूपर सर्विकल में क्या होते हैं इसमें सरफ और सरफ यूटरस रिमूव करते हैं टोटल के अंदर यूटरस के साथ सार्विक्स भी रिमूव होते हैं और रेडिकल रिस्ट्रक्टोमी के अंदर सर्विक्स यूटरस और साथ ही साथ फरोकें ट्यूब्स वगरा भी रिमूव इसको करने के तीन वेज एक होता है लेपरोस्कोपी दूसरा है वाजानल हिस्ट्रेक्टोमी और तीसरा है अब्डॉमनल हिस्ट्रेक्टोमी लेपरोस्कोपी में क्या होता है वाजानल हिस्ट्रेक्टोमी इसमें क्या होता है कि जो अपर पार्ट पर एक कट किया जाता है और उसके जरीए युट्रॉस को रिमूब किया जाता है 3. Abdominal Hysterectomy इसमें क्या होता है? कि जो lower part होते हैं टमी के वहां पर कट किया जाता है और उसके जरीए वो uterus को remove किया जाता है ठीक है? यह तीन ways है इसके जरीए यह surgery होती है ठीक है? Hysterectomy करवाने के बहुत सारे disadvantages भी है इसमें ब्लड clot हो जाते हैं सही severe infections हो जाएंगी ठीक है? Hemorrhage होने के भी chances है इसमें क्या होते हैं? कि blood vessels जो होते हैं रफ्चर हो जाते हैं और abnormal bleeding होती है external भी होती है और internal भी होती है ठीक है? इसके रावा bowel obstructions भी होते हैं ठीक है? Long time risk यह है कि early menopause हो जाएगा साथ ही साथ scars हो जाते हैं pelvic region पे कोशन होता है When you have a hysterectomy What happens to your body? ठीक है? uterus जो होते हैं ठीक है इसके वज़े से क्या होगा कि periods नहीं होंगे और नहीं जो है pregnancy possible है ठीक है? conceive possible नहीं है लेकिन हाँ अगर सिर्फ और सिर्फ uterus रिमूव हुआ है और अगर ovaries है तो इसका मतलब यह है कि जो आपके hormone ovaries में बन रहे होते हैं वो लाजमी बनेंगे Early menopause जो होगी वो नहीं होगी ठीक है लेकिन हाँ आप इसमें menopause में इंटर जरूर हो जाएए इसके कोई साइंग और सिंटम्स इतनी जल्दी अप्यार नहीं होगी ठीक है लेकिन अगर साती साथ यूटरस के साथ साथ अगर ovaries भी और सर्विक्स भी सातीनों चीजें अगर रिमूव हो गई है तो आप जब उसी वक्त menopause में चले जाएंगे ठीक है आप में बात करूंगी प्रिकॉशन के हावाले से कि दूस और डोंस आफ्टर हिस्ट्रेक्टर में सबसे पहले छे हफते तक आपने बिल्कुल भी हैवी चीजों को हाथ नहीं लगाना है उठाना नहीं है बिल्कुल भी आपने अफ्टर सर्जरी एक्टिव रहना है ठीक है आफ्टर सिक्स वीक्स बैक टू रूटीन के लिए आप डॉक्टर से जाकर पहले मश्वरा करें जो वो रिकमेंट करें आफ्टर सिक्स वीक्स आप फिर वो काम स्टार्ट करें ठीक है एक और बात कोई भी मैडिसन्स बैगर डॉक्टर के एडवाइस के मत इस्तमाल किया करें ठीक है और इसमें कोई भी ऐसी बात जो नहीं समझने आई हो तो आप मुझसे कॉमेंट के जरीए पूछ सकते हैं अपना बहुत खयाल रखेगा मुझे दुआओं में याद रखेगा और किसी भी डिजिसन्स के हावाले सा अगर आपको इन्फोर्मेशन जाननी हो तो वह भी आप मुझसे कॉमेंट के जरीए पूछ सकते हैं ठीक है अलाहाफेज